Hello everyone, welcome back to my channel, and in today's video we will discuss important questions of every block और जिसकी बात करेंगे हम कि हमारा एग्ज़ाम हो चुका है एम ई जी टू तक, तो अब बात आती है एम ई जी थ्री की। जो आपका एम ई जी थ्री है वो आप जानते होंगे, एम ई जी थ्री आपका कोड क्या लगता है, एम ई जी थ्री का कोड लगता है आपका British novel. सो अभी आपके पास टाइम है तो आप ब्लॉक वाइज कर सकते हैं बिकॉज इसका एग्ज़ाम एक दो दिन बाद है। इसमें बात करेंगे एम ई जी सिक्स जिसका नाम है, अ, block number six, Heart of Darkness. So Heart of Darkness, अ, जिसको लिखा था जोसेफ कॉनरेड ने, इस पे उन्होंने क्या सिचुएशन प्रेजेंट की थी, अ, ये सब आपको पता ही होगा जब आपने इसका समरी वीडियो देख लिया होगा इस पर्टिकुलर नोवेल का। तो इसमें हम कुछ क्वेश्चंस की बात करेंगे जो इसी, ए, नोवेल से रिलेटेड है and examiner asked again and again in these question, इन्हीं को बार बार पूछता है घुमा फिरा के, तो एक बार आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर वन है इसका, how does the structure of Heart of Darkness contribute to the meaning, कि किस तरीके से जो इसका स्ट्रक्चर है वो इसके मीनिंग को कंट्रीब्यूट करता है। आ, स्ट्रक्चर के बारे में बताना है, darkness contribute to the meaning, कि जिस किस तरीके से हार्ट ऑफ डार्कनेस अपने मीनिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसमें कई बार ये क्वेश्चन भी आता है कि, अ, why Asian people called dark and why this continent is called dark continent, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, bring out the symbolic significance of the title of the novel Heart of Darkness. See, जब बात हो रही है हार्ट ऑफ डार्कनेस की, इसकी सिग्निफिकेंस बताना है कि इस नोवेल को यही नाम क्यों दिया गया, सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस टाइटल के बारे में बताना है। तो देखिए हार्ट ऑफ डार्कनेस, डार्कनेस मतलब अंधेरा, यहाँ पे, ए, अफ्रीकन पीपल की ऐसी सिचुएशन के बारे में इलाबोरेट किया गया है इस नोवेल में, जो कि किसको रिप्रेजेंट करती है, डार्कनेस को रिप्रेजेंट करती है, क्योंकि वहाँ पे एजुकेशन लेवल नहीं है लोगों का, डिस्क्रिमिनेशन है, upper class lower class society है, रिच और हा-, अ, पुअर पीपल के बीच में डि-, बीच में डिफरेंस है। तो इन सारे डिफरेंसेस की वजह से जो वो एरिया है वो डार्क है, और वैसे भी वहाँ पे जो डेंस फॉरेस्ट है, वहाँ का जो वेदर है, जो क्लाइमेट है, जो रिवर्स है और जो घने घने पेड़ हैं, उसकी वजह से भी इसको डार्क बोला गया है। तो ये दो मीनिंग प्रेजेंट करता है ये जो इसका टाइटल है। एक, एक डार्कनेस जो इंसान के अंदर का डार्कनेस होता है, ठीक है, जो सोसाइटी में डार्कनेस स्प्रेड अप है, चाहे वो सोशल एविल हो गए, चाहे वो डिस्क्रिमिनेशन हो गया, चाहे वो ब्लैक कॉम्प्लेक्शन की वजह से लोगों का सुपीरियर होना या फिर, अ, उसको डिक्रीज़ करना। आपको पता होगा जब ब्रिटिश गवर्नमेंट इंडिया में भी आई थी तो उन्होंने क्या किया था, on the basis of complexion, colour complexion, उन्होंने अपने आप को सुपीरियर बताया था because they all, uh, वो वाइट।
राइट। तो इसी तरीके से जो अ, अफ्रीका थी उनकी कंडीशन भी ऐसे ही था, अफ्रीका की कंडीशन भी ऐसी थी और वहाँ पे भी इन्हीं का ओवर रूल था। तो जहाँ पे भी ब्रिटिशर्स का ओवर रूल था उनका एक ही प्रोपोगंडा आप समझ सकते हैं कि वो अपने आप को सुपीरियर बताते थे because of the colour complexion. और जो दूसरा, अ, नेशन है, जो वहाँ का नेटिव पीपल है, जिनका थोड़ा सा डार्क कॉम्प्लेक्शन है, as you all know that the African people are little bit dark in complexion due to due to sunrise और जो उनकी सिचुएशन है, उनकी कंट्री की जो लोकेलिटी है, ये जब आप जियोग्राफी में कभी आपने पढ़ा होगा छोटी क्लासेस में, तब आपने पढ़ा होगा कि वो सन से कितनी, अ, दूरी पे है, कितनी दूरी पे नहीं है, इसकी वजह से जो उसकी क्लाइमेट चेंजेस आते हैं, तो इसलिए भी इसको डार्क बोला गया। तो डार्क यहाँ पे दो मीनिंग है, एक वो डार्क जो अंधेरा है, जो घने जंगलों की वजह से अंधेरा है, जो सनराइज ना होने की वजह से अंधेरा है, और दूसरा जो डार्क है उसका मतलब है जो इंसान के दिलों में अंधेरा है, जो सराउंडिंग में अंधेरा है, एटमॉस्फेयर में अंधेरा है, लोगों की सोच में अंधेरा है, डिफरेंसेस हैं, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन किया मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, discuss the theme of race in the dark Heart of Darkness. कि रेस को लेकर, अ, अ, क्या डिस्क्रिमिनेशन शो किया गया है इस पर्टिकुलर नॉवल में, कि कोई मेल है कोई फीमेल है, किस तरीके का उनका आपस का रिलेशन है, या फिर कौन-कौन सी ड्यूटीज़ जो हैं, कौन से वर्क हैं जो मेल्स को करने हैं, कौन से वर्क है जो फीमेल्स को करने हैं। तो ये सारी चीज़ें इलाबोरेट की गई है इस पर्टिकुलर नॉवल में। Now we have question number 4, discuss the omniscient point of view in the Heart of Darkness. So again, uh, omniscient view बताना है Heart of Darkness का। Comment on the Conrad depiction of women in the Heart of Darkness. कि क्या सिचुएशन थी वुमेन की, uh, Heart of Darkness जो नोवेल लिखी गई है इसके अंदर। See if any, uh, nation goes under any another nation like Britishers के अंडर में था अफ्रीका भी, अ, इंडिया की तरह आप समझ सकते हैं इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, तो वहाँ पे जो मेन होते हैं उनकी तो सिचुएशन वर्स्ट होती ही होती है, और जो वुमेन होती है, जैसे कि इससे पहले की क्वेश्चन में डिस्कस किया कि जो रेसिज्म था, जो सोशल इश्यूज थे, जो रेसिज्म था, जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन था मैन एंड वुमेन के बीच में, वो भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे होता था। और जो इस, इसके राइटर हैं, जो इसके नॉवलिस्ट हैं जोसेफ कॉनराड, इन्होंने इस चीज़ को बहुत प्रॉपर तरीके से एलाबोरेट किया है। Now we have question number 7, comment on Marlowe shifting opinion in the Heart of Darkness. तो मार्लो ने किस तरीके के ओपिनियंस का यूज़ किया Heart of Darkness से, तो आपने देखा इतने क्वेश्चंस में, ये वो क्वेश्चंस हैं जो लास्ट 10 इयर्स में रिपीट हुए हैं, ठीक है। इन्हें आप देखेंगे तो, अ, आपको ये क्वेश्चन पेपर में नज़र आएंगे, 14, 15, 16 से लेके आप 20 तक के पेपर्स देख डालिए तो उनमें ये क्वेश्चंस आपको नज़र आएंगे। ये कई कई बार रिपीट हुए हैं और इसका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू मैं दोबारा से डिस्कस करूँ तो bring out the symbolic significance of the title of the novel the Heart of the Darkness. ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस नॉवल का। वैसे तो आपको सभी करने हैं, right now you, you, you all have time, तो आप एक बार इनको देख लीजिए। और लास्ट मोमेंट पे अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा सिलेबस हो गया है तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले समरी वीडियो देख लीजिए, उसके बाद इस क्वेश्चन को कवर कर लीजिए, इस क्वेश्चन को कवर कर लीजिए। बाकी क्वेश्चंस में सपोज नहीं आया तो आप क्या करेंगे, you have to write summary of that particular novel. किसी भी नॉवल का अगर क्वेश्चन पूछा गया और आपको उसका एग्जैक्ट आंसर नहीं समझ में आ रहा है, then you have to write summary. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए and good luck for your exam. पढ़ते रहिए। Thank you.